दोपहर के लंच की तैयारी, लंच में बनेंगे आज करेले। तो करेले यहाँ पर है ताज़े एकदम, तो मैंने भी अपनी तैयारी कर दी थी शुरू। तो इनकी कटिंग की और थोड़ा सा डाला इनमें नमक और अब रख देते हैं इनको धूप में। धूप में रखने के बाद में अभी मैंने जला दिया था चूल्हा, चढ़ा दिया कढ़ाई। तो 10 मिनट तक रखने के बाद में अब इनको तेल डालकर कर लेते हैं फ्राई। तो फ्राई इनको अच्छे से कर लेना है ताकि इनका रंग हो जाए एकदम ब्राउन। तो फ्राई हो चुके हैं और अभी इन्हें निकाल देते हैं। अब इनमें छोंक लगाते हैं। छोंक लगाना है मेथी दाने से। तो करेले हम लोग ऐसे ही बनाते हैं। तो थोड़ा डाल दिया है हींग, हींग पेट के लिए अच्छा होता है। हरी मिर्च डाल दी है सबूती कटी हुई। तो यहाँ पर डाल देते हैं हल्दी, नून, मिर्च, मसाले। और इसमें धनिया पाउडर जो है वो ज़्यादा डाला जाता है। और मसालों को पकाने के बाद में डाल दिया है प्याज, और प्याज को थोड़ा सा कर लेते हैं फ्राई। और अब डाल दिया करेले। तो यहाँ पर हमारी सब्जी बनकर हो गई तैयार।